वर्ल्ड टूर पे चलें? क्या अभी भी ये ट्रिक्स इस्तेमाल करते हो कंट्रीज को याद करने में कि ये सी के पास ये सारे कंट्रीज हैं, ये लैटिट्यूड ये लॉन्गिट्यूड पे ये कंट्रीज हैं? बहुत कड़वा सच बताऊं, ये ट्रिक से कंट्रीज याद करके ना आप बस इंफॉर्मेशन से लदा हुआ, इंफॉर्मेशन रटा हुआ पुतला लगते हो, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं लगते हो। अच्छा चलो इमेजिन करो मैं किसी का डिस्क्रिप्शन दे रही हूं, who is smart, who is intelligent, who is opinionated. सबसे पहले दिमाग में पता है क्या आता है कि a person who knows recent development, who knows countries, जो उन कंट्रीज के पास्ट के हिसाब से, पास्ट डेवलपमेंट के हिसाब से फ्यूचर में अपना ओपिनियन, फ्यूचर के बारे में अपना ओपिनियन देता है, अपना कंट्रीब्यूशन देता है। लेकिन you don't know the basics, you don't know the countries, आपको ट्रिक्स चाहिए वो याद करने में। सो, इस वीडियो में मैंने स्टेप वन डिसाइड किया है कि पहले आप World Map को समझ लो, इमेजिन कर लो कौन से कंट्रीज कहाँ, ट्रिक्स की जरूरत नहीं पड़ेगी। Honestly when you imagine things, when you connect up the things. Current affairs क्यों मौत आती है याद करने में? Because you are not able to connect things up, है ना, कि इजराइल ने ये कर दिया है तो हाउ इजिप्ट के पेट में क्यों दर्द हो रहा है, आपको ट्रिक लगानी पड़ेगी राइट उसके पीछे। ब्लैक सी कहाँ पे है, कैस्पियन सी कहाँ पे है, कौन सा कंट्री किससे कैसे ज्योग्राफिकली एसोसिएटेड है, that makes the huge difference. World map की study not only helps to helps you to score for your geography, it makes you an intelligent person. चाहे आप एसएसबी ले लो या कोई भी इंटरव्यू ले लो, these are all primary question which will be asked to you. ये ट्रिक्स है ना, दो मिनट में पकड़े जाओगे, ये खोखली इंफॉर्मेशन है। कॉन्फिडेंस के लिए भी कंटेंट होना चाहिए, बिना कंटेंट के जो कॉन्फिडेंस होगा ना उसे दो मिनट में आप पकड़े जाओगे। वो पुतला नहीं चाहिए किसी को भी। Be an informed person. So this will be the step one, the basics. चीजों को अल्ट्रा फोकस के साथ समझने की कोशिश करना। डायरेक्टली वीडियो में चलते हैं। सो, ये है हमारा घूमता हुआ अर्थ, जिस पर हमारी सारी फैमिली रहती है। वासुदेव कुटुंबकम नाम तो सुना होगा, है ना। चलो ठीक है, इसी घूमते हुए ग्लोब को अगर हम फ्लैट करके समझे, सबसे पहले कॉन्टिनेंट से देखो, आज है ना बिल्कुल बेसिक से आपको समझाऊंगी। अक्सर ऐसा होता है ना कि हम बहुत एडवांस लेवल तक चले जाते हैं, but we miss on to the very small things और वहीं पे फंबल कर जाते हैं। देखो आज मेरा लास्ट चांस है, ठीक है, शिद्दत से समझना, मेरे पास दूसरा मौका शायद ना आए, है ना, एनिमल टाइप सीन हो गया। ऑल राइट, ये है हमारा नॉर्थ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका में सिर्फ यूएसए नहीं आता, कनाडा, कनाडा भी है, मेक्सिको भी है, राइट। ओके, उसके बाद आता है साउथ अमेरिका। साउथ अमेरिका जिसे लैटिन अमेरिका भी कहा जाता है। ओके, उसके बाद आता है अफ्रीका। अफ्रीका मुझे ऐसा लगता है ना सबसे ज़्यादा अंडररेटेड कॉन्टिनेंट है, सबसे ज़्यादा अंडररेटेड। हाउ? इस कॉन्टिनेंट के पास यार बहुत सारे नेचुरल मिनरल्स एंड रिसोर्सेज हैं। गोल्ड कह लो, डायमंड कह लो, इवन कमाल के प्लेयर्स प्रोड्यूस करे हैं अफ्रीका ने। आजकल तो रेमा भी बहुत रॉक कर रहा है, है ना। इसके अलावा दिस इज अ कॉन्टिनेंट जो कि हर हेमिस्फीयर में आता है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। ये सब क्या होता है आगे समझाती हूँ। यहाँ पे आपको सबसे बड़ा डेजर्ट भी मिल जाएगा, सबसे लंबी नदी भी मिल जाएगी। You will find it everything Africa, right. Okay, उसके बाद इट इज़ यूरोप। यूरोप को अपने क्लास के लिए माना जाता है। एशिया, एशिया तो वही खास है ही। सबसे पहला रीजन इंडिया इससे बिलोंग करता है, राइट। इसके अलावा this is the largest continent. Even सबसे ऊंची पीक, माउंटेन पीक कहाँ है? It is in Asia. Asia से बहुत सारी एंशिएंट सिविलाइजेशन भी बिलोंग करती है। Not only Indus valley civilization, वो तो है ही, इसके अलावा इजिप्शियन सिविलाइजेशन है, चाइनीज सिविलाइजेशन है, इन सबको बहुत एंशिएंट सिविलाइजेशन माना जाता है। ऑलराइट, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया भी है। ऑस्ट्रेलिया नाम सुन के तो मुझे कंगारू याद आता है, आपको क्या याद आता है? इसके अलावा we have Antarctica continent as well, इसको नहीं भूलना है, ठीक है। अंटार्कटिका कोई भी कंट्री से बिलोंग नहीं करता, ठीक है। And this is your largest desert. Yes, Sahara Africa वाला लार्जेस्ट नहीं है, इट इज अंटार्कटिका। बस एक थोड़ा सा डिफरेंस ये आ जाएगा कि it is a cold desert, right? It is not the hot desert like Sahara. Alright,
You know there is another continent as well जो बोला जाता है अटलांटिस नाम का। बहुत सारी स्टोरीज में, माइथोलॉजी में बोला जाता है कि ये कॉन्टिनेंट सबमर्ज हो चुका है। इंटरेस्टिंग स्टोरीज, राइट? चलो स्टोरीज से मुझे एक चीज याद आ रही है कि who gave the description of world map firstly, है ना। हम जब अगर टेक्निकल स्टडीज में जाते हैं तो सामने आता है कि नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका को किसी यूरोपियन ने डिस्कवर वगैरह किया था। बट अगर आप महाभारत में जाओ ना, संजय जो कि पूरी स्टोरीज नरेट कर रहा था to the blind king Dhritarashtra को, है ना, उसने ये डिस्क्रिप्शन दिया था धृतराष्ट्र को कि World Map कुछ ऐसा दिखता है।
संजय ने World Map का डिस्क्रिप्शन कुछ इस तरीके से दिया था कि दो पीपल के पत्ते हैं, एक रैबिट है, उसकी टेल है, और इसी इमेज को अगर आप इन्वर्ट कर देते हो तो विश्व ऐसा दिखता है। And you can actually resonate, yes we have these continents only.
So our stories are very strong. चलो आगे चलते हैं। सो, ये हमारा World Map है, ठीक है। ओके, इसको और बेटर समझने के लिए हमें इसे पार्ट्स में डिवाइड करना होगा। लाइक like, सबसे पहले हमें ये डंडी खींच लेते हैं, इसको आगे जाके प्राइम मेरिडियन या तो जीएमटी कहा जाएगा, वो आगे समझेंगे कि क्यों और इसका पर्पस क्या है। But this particular line divides the entire world into eastern hemisphere and western hemisphere. Yes, eastern and western hemisphere. Then अगर हमें और पार्ट्स में डिवाइड करना है, then we have equator. Equator जो पूरे ग्लोब को नॉर्थ और साउथ हेमिस्फीयर में डिवाइड करती है। नाउ you know right कि इंडिया कौन से कौन से हेमिस्फीयर्स में लाई करता है। चलो अब इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स की बिलोंगिंग्स देख लेते हैं, राइट। सबसे पहले Tropic of Cancer that is 23 and half degree north पे लाई करता है, ठीक है। जो भी लैटिट्यूड इक्वेटर से ऊपर होगी वो नॉर्थ में होगी, और जो भी इक्वेटर से नीचे लैटिट्यूड्स होंगी वो साउथ हेमिस्फीयर से बिलोंग करेगी, ठीक है। तो उसके पीछे एस लग जाएगा। बाय द वे ये लॉन्गिट्यूड और जो लेटी हुई होंगी वो हम लैटिट्यूड कहेंगे, जो लंबी लंबी होंगी वो उसे लॉन्गिट्यूड बोलेंगे, ठीक है। इन लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड का काम क्या होता है? बेसिकली दो पर्पस होते हैं। सबसे पहला तो टाइम डिटरमाइन करने के लिए, दूसरा पर्पस है लोकेशन डिटरमाइन करने के लिए, right. If I want to tell you my घर का लोकेशन ना, तो एग्जैक्ट अगर मैं आपको लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड की वैल्यूज बता दूं, you can exactly reach at the point, right. चलो ठीक है, ये सारे एडवांस टॉपिक्स हैं ताकि आपके दिमाग में रहे कि कनेक्ट कैसे करना है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की बात करें, क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन कौन से कंट्रीज से पास होती है। ओके, देखते हैं from west to east, Mexico से ये पास होते हुए बहामास जाती है, बहामास से वेस्टर्न सहारा। देखो this is beautiful presentation, you know, अपना अटमोस्ट फोकस यहाँ पे रखना। वेस्टर्न सहारा से Mauritania, Mali, Algeria, Niger, Libya, Egypt, Saudi Arabia, UAE, Oman, India से पास होती है ये, यस, बांग्लादेश से होते हुए म्यांमार, चाइना एंड ताइवान को भी पास करती है। बाय द वे एक चीज मुझे कमेंट सेक्शन में थोड़ा सा है ना ब्रेनस्टॉर्म करके जरूर बता देना कि पूरे वर्ल्ड में कितनी लॉन्गिट्यूड्स हैं और कितनी लैटिट्यूड्स हैं। I want a count of it, ठीक है। ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, but do let me know, आगे जाके आपका क्लैरिफाई हो जाएगा। ओके, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बाद आता है हमारा जो इंडिया से पास होती है, तो इंडिया के कौन कौन से स्टेट से ये पास होती है, ये तो हमारे लिए ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। Okay, let us see, Gujarat से होते हुए थोड़ा सा साउथ पार्ट ऑफ राजस्थान से भी ये पास होती है, वहाँ से मध्य प्रदेश को बिल्कुल बीच से काटते हुए छत्तीसगढ़ से होते हुए झारखंड जाती है, झारखंड से वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल से बांग्लादेश को पार करने के बाद Tripura and Mizoram. So there are total eight states जहां से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है, राइट। चलो ठीक है, अब लॉन्गिट्यूड जो इंडिया से पास होती है जो हमारे लिए बहुत सिग्निफिकेंट है, that is I S T, Indian Standard Time. ये निकलती है उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से, राइट, मध्य प्रदेश के थोड़े से टच करते हुए छत्तीसगढ़, उड़ीसा एंड आंध्र प्रदेश से होते हुए ये जाती है। इसकी लॉन्गिट्यूडनल वैल्यू क्या होगी? 82.5 डिग्री ईस्ट। ये सारा आपको एकदम है ना विजुअलाइज करवा के आपको याद करवा दूंगी मैं। ये ईस्ट क्यों है? Because India is an eastern hemisphere है ना। उस जीरो डिग्री वाली लाइन देखी थी, उससे जितने भी राइट में कंट्रीज होंगे वो सारे ईस्टर्न हेमिस्फीयर में लाई करेंगे, करेक्ट। चलो, ये दोनों मीट कहाँ करते हैं? IST and Tropic of Cancer, ये दोनों पास करके इंटरसेक्ट करते हैं छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में भी अगर बहुत प्रीसाइजली कहूँ तो गुरु घासीदास नेशनल पार्क में ये दोनों मीट करते हैं, राइट। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, तो it's very important. Alright, वापस से वर्ल्ड पे आते हैं जीरो डिग्री इक्वेटर पे, which actually divide your globe into north and south, right. वो कौन कौन से कंट्रीज से पास होती है? वो कोलंबिया से होते हुए इक्वेडोर। सारे कंट्रीज पे नजर रखते हुए चलना, ठीक है, ये बहुत अच्छा वर्ल्ड टूर होने वाला है। इक्वेडोर से होते हुए ब्राजील, ब्राजील से होते हुए Sao Tome and Principe, Gabon, Republic of Congo, Democratic Republic of Congo, Uganda, Kenya, Somalia, Maldives से होते हुए इंडोनेशिया एंड किराबाती आइलैंड से होते हुए ये निकलती है। This is equator, right? Okay, उसके बाद अगर नोटिस करें, we have 23.5 degree south Tropic of Capricorn, Tropic of Capricorn. ये कौन कौन से कंट्री से पास होती है? चिली। देखने में चिली जैसी नहीं लग रही है ना, मिर्च जैसी लग रही है, that's why I have coloured it red. Okay, Argentina, Argentina के बाद Paraguay, Brazil, Namibia, South Africa, Botswana, Mozambique, Madagascar, Australia से होते हुए ये पास होती है, right. Again let me tell you, ये सारी लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स है ना, ये हमने imaginary for our convenience and study के लिए बनाई रखी है, ऐसी कोई रियल लाइंस एग्जिस्ट नहीं करती, ठीक है।
बाय द वे मुझे आपकी एक और हेल्प चाहिए थी कि ये सब चीजें आपको समझ में आ रही है ना, तो जो मैंने रिसेंटली लॉन्च करी थी जीके कंपेनियन, पूरे सब्जेक्ट्स उसमें बहुत ही क्रिएटिव तरीके से बहुत सारी information loaded, 980 pages with lots of images, lots of colours, lots of illustration मैंने लॉन्च की थी। बहुत सारी कॉपीज उनकी ऑलरेडी टेकन हो चुकी है। This is an e book of course, but what I need help is कि इतने सारे कॉपीज uh, लेने के बाद I want an honest review on this कि और क्या चीजें ऐड की जा सकती हैं और इसे कैसे अट्रैक्टिव बनाया जा सकता है for more bigger launch, you know. तो आप इसको है ना जरूर एक बार ले लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक रखा है, और मेरे पर्सनल इंस्टा पे इसके बारे में एक रिव्यू जरूर डाल देना। That will help you to motivate my myself of course. दो साल लगे इस बुक को बनाने में। There were n number of NCERTs, n number of books जिसको कंपाइल करके क्रिएटिवली याद रहे ऐसे मैंने इसको प्रेजेंट किया है। आई एम सो हैप्पी, बहुत सारे व्लॉगिंग चैनल वाले भी इसको कवर करना शुरू हो रहे हैं कि मैंने ये बुक से पढ़ा है। That is okay, but I want an honest review on this और क्या चीजें ऐड की जा सकती हैं और क्या चीजें एलिमिनेट की जा सकती हैं, and what else about this book.
कोई ना, हमें तो इंपॉर्टेंट लॉन्गिट्यूड भी देखनी पड़ेगी ना, हमारा तो क्वेश्चन आता है। तो zero degree prime meridian, the very important longitude में से एक यूके से पास होती है। इससे एक्चुअली हमारा ना पूरा स्टैंडर्डाइज टाइम डिसाइड किया जाता है। इस पे है ना बहुत तगड़ा विजुअलाइजेशन कराया है मैंने, बस आगे आगे देखते जाओ, वंडर्स होने वाले हैं आज। यूके से होते हुए ये फ्रांस जाती है, फ्रांस से होते हुए स्पेन, फिर जैसे ही अफ्रीका में ये एंटर करती है अल्जीरिया, माली। याद करो, ये मैं ना कनेक्ट करवा रही हूँ आपको, ये वो कंट्रीज आपको याद नहीं आ रहे जहां से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी पास होती थी। Yes, this way you have to memorise. Question UPSC कैसे भी पूछ सकता है। माली से होते हुए Burkina Faso and Ghana and Togo से ये होते हुए अंटार्कटिका भी क्रॉस करती है, ठीक है। बहुत लोग इंक्लूडिंग World Map बनाने वाले लोग भी अंटार्कटिका को मिस कर जाते हैं, but do not forget prime meridian आपकी अंटार्कटिका में भी क्रॉस होती है, राइट। एंड दिस इज तो यार flatter version of earth, but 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 हमारा अर्थ स्फेरिकल है, घूमता है, तो भाई पीछे तो देखो, that is also one very important longitude, that is international date line. Yes, इस पे बहुत अच्छे क्वेश्चंस आते हैं जिसको I don't know why, because थोड़ा सा कंफ्यूजन होने की वजह से ऑफ कोर्स आप क्वेश्चन को गलत कर देते हो, नेगेटिव कर देते हो, बट डोंट वरी, आज वंडर्स तो होने वाले हैं। लेट्स सी, इस पे है ना बहुत अच्छा तगड़ा विजुअलाइजेशन है, but at the end of the video. वैसे संजय ने ना एक और चीज ये डिस्क्राइब करी थी कि uh, जितना भी लैंड मास है, वो दो पीपल के पत्ते and rabbit and tell, इस पे आपको बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट्स और जानवर मिलेंगे, मतलब फ्लोरा एंड फॉना, और ये सारी चीजें पानी से घिरी हुई हैं, ओशन से घिरा हुआ है, है ना, and there is lot of lakes in between. तो अगर सबसे पहले हम अपना ओशन के डाउट्स क्लियर कर लें, तो थोड़ा सा जूम करके फोकस करना। Here is the Pacific Ocean, सबसे लार्जेस्ट ओशन, सबसे डीपेस्ट ओशन, इवन जो, अ, वर्ल्ड का अभी तक का नोन और डिस्कवर्ड डीपेस्ट पॉइंट है मेरियाना ट्रेंच। लिखते जाना ये सारी चीजें, मैं आपको विजुअलाइज कराना चाह रही हूँ, राइट। मेरियाना ट्रेंच भी आपको पैसिफिक ओशन में ही देखने को मिलेगा। ऑलराइट, उसके बाद you will see Atlantic Ocean, American continent और अफ्रीका और यूरोप के बीच में आपको देखने को मिलेगा अटलांटिक। अटलांटिक अपने रफ स्वभाव के लिए, अपनी रफनेस के लिए जाना जाता है। क्यों? यहीं पे आपको बरमूडा ट्रायंगल मिलेगा, यहीं पे आप, आपका टाइटैनिक डूबा था, यहीं पे टाइटन भी डूब गया है ना। और यहाँ पे ऐसे ओशन करंट्स है जिसने एक सी को जन्म दिया है, ऐसा सी जिसकी कोई बॉर्डर्स नहीं है। यस, मतलब पानी के अंदर पानी, कोई बॉर्डर नहीं है, still we can differentiate this is a sea and this is an ocean. ये कौन सा सी के बारे में मैं बात कर रही हूँ, ये आप है ना कमेंट्स में जरूर लिखना। जब सी आएगा I will tell you definitely, but tell me अगर आपको पहले से पता है या नहीं, ठीक है। और सबसे पता है बढ़िया बात क्या है कि ये अटलांटिक धीरे धीरे एक्सपांड हो रहा है। अगर कुछ एक्सपांड हो रहा है तो ऑब्वियसली कुछ तो श्रिंक कर रहा होगा। Pacific Ocean is getting shrinked, tectonic changes की वजह से धीरे धीरे आपका पैसिफिक ओशन छोटा हो रहा है और अटलांटिक ओशन आपका बड़ा हो रहा है, ठीक है। ओके, अटलांटिक ओशन के बाद आप ऊपर थोड़ा सा आर्कटिक ओशन देखोगे, काफी छोटा ओशन है बट या आर्कटिक ओशन के बाद अपना प्यारा इंडियन ओशन, इंडियन ओशन जो कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट के पास आप देखने को मिलेगा, है ना। ऑलराइट, हम अपना वापस बैक टू World Map चलते हैं, ठीक है। वापस से ऑब्जर्व कर लो। अब हम थोड़ा सा तेजी से चलने वाले हैं। We'll study about the grasslands across the world. Zoom. North America से शुरू करते हैं। नॉर्थ अमेरिका में आपके प्रेरीज ग्रासलैंड देखने को मिलेंगे। प्रेरीज ग्रासलैंड, ये क्वेश्चन मैच द फॉलोइंग में भी आ सकता है, तो बहुत ध्यान से देखना, राइट। ओके, नीचे चलो, लैटिन अमेरिका, साउथ अमेरिका में आपको पंपास ग्रासलैंड्स देखने को मिलेंगे। Pampas, savanna you will find it in Africa. और थोड़ा सा अगर साउथ में देखोगे आप तो आपको वेल्स ग्रासलैंड्स भी देखने को मिलेंगे। ओके, उसके बाद स्टेपीज जो आपके यूरोप और एशिया दोनों में अक्रॉस हैं, है ना। And this is the largest grassland biome. Clear? पूरे दो कॉन्टिनेंट्स में फैले हुए हैं स्टेप्स।
ग्रासलैंड्स। ओके, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में आपके डाउन्स ग्रासलैंड देखने को मिलेंगे। फाइन, चलो ये सारे आपकी ग्रासलैंड्स की समरी हो गई। क्लियर? आई डोंट थिंक अब आप भूलोगे इसको। ऑलराइट, वापस से हम अपने World Map पे आ चुके हैं। ध्यान से देख लो क्योंकि अब हम पढ़ने वाले हैं सारे के सारे माउंटेन रेंजेस। इसमें हम माउंटेन रेंजेस की हाईएस्ट पीक देखेंगे और हर एक कॉन्टिनेंट की हाईएस्ट पीक देखेंगे, है ना? बोला ना, हिला दिया ना। ऑलराइट, वापस नॉर्थ अमेरिका से स्टार्ट करते हैं। रॉकीज माउंटेन रेंज आपको देखने को मिलेगी। रॉकीज ये लगभग 5000 किलोमीटर लंबी रेंज है, ठीक है। There is a difference between mountain peak and range. I hope आप इस को डिफरेंशिएट कर पा रहे हो, ठीक है। ये लंबे हैं लगभग 4800 किलोमीटर, ठीक है, रफली। ओके, रॉकीज का हाईएस्ट पॉइंट अगर आप कहो तो it is Mount Elbert. Mind you, this is not the highest peak of North America as a whole continent, ये बस रॉकीज का हाईएस्ट पॉइंट है। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है कि पूछा क्या गया है। माउंट एल्बर्ट, ओके, रॉकीज के अलावा वहां पे अपलाचियन रेंजेस भी आपको देखने को मिलेगी और इसका highest point is Mount Michel, Mount Michel. Okay, अब पूरे कॉन्टिनेंट की बात करें तो देनाली, जिसको माउंट मैकिनली भी कहा जाता है, लगभग 6000 मीटर ऊंची पहाड़ी है। This is the highest point of your North America, ठीक है, समझ आ गया। चलो बढ़िया, साउथ अमेरिका में आ जाओ। एंडीज माउंटेन रेंज जो कि पूरे वर्ल्ड की सबसे लंबी माउंटेन रेंज है, लगभग 7000 किलोमीटर लंबी है, ऊपर से लेके नीचे पूरे ही साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट को लगभग ये बॉर्डर कर रही है वेस्टर्न साइड से, है ना। ओके, तो एंडीज का आपका हाईएस्ट पॉइंट अगर कहें एकोनकागुआ है, जो लगभग 7000 मीटर लंबा है, 7000 मीटर लंबा। You know something about South America, यहाँ पे इस माउंटेन रेंजेस के पास आपको कैमेलिड्स भी देखने को मिलेंगे। कैमेलिड्स से क्या याद आ रहा है आपको? Camelids, year of the camelids 2024 को डिक्लेयर किया गया था। Current Affairs याद कर रहे हो आप? कितने क्वेश्चंस पूछे गए थे पिछले सीडीएस में, पिछले एफकैट में। Aren't you missing my current affairs? I am sure you are doing, but don't worry, उसका कंपाइलेशन बहुत जल्दी आने वाला है। और तब तक meanwhile where I am posting all the current affairs, इस वाले टेलीग्राम चैनल पे आप इसको है ना ज्वाइन करके प्रैक्टिस किया करो। जैसे जैसे चीजें ज्यादा विजन में आएंगी ना, वैसे वैसे things will be you know little easier for you to understand and remember as well, ठीक है। तो बहुत बढ़िया क्विज मैंने डाले हुए हैं, बहुत सारे सब्जेक्ट रिलेटेड क्विज भी डाले हैं, तो इसको है ना प्रैक्टिस में रखना, टेलीग्राम पे पिन करके रखना जरूर। ऑलराइट, चलो आगे चलते हैं हम। आ, अफ्रीका में, अफ्रीका में आपको ड्रैकेंसबर्ग माउंटेन मिलेंगे, लगभग साउथ अफ्रीका के पास, ठीक है, ड्रैकेंसबर्ग, और इसका हाईएस्ट पॉइंट है माउंट लिसोथो। बहुत सारे बॉलीवुड मूवीज में इसके बारे में आपने सुना होगा, माउंट लिसोथो। ओके, इसके अलावा एटलस माउंटेन्स भी आपको नॉर्थ वेस्ट अफ्रीका में मिलेंगे, जिसका हाईएस्ट पॉइंट आपका माउंट टॉबकाल है, माउंट टॉबकाल। ओके, अब यूरोप में चलो, यूरोप, सॉरी अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में highest peak is Mount Kilimanjaro. इसके बारे में क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है, लगभग 6000 मीटर ऊंची ये पहाड़ी है, ठीक है, ऑलराइट। उसके बाद अब यूरोप चलो, एल्प्स की पहाड़ी रेंज आपको यहाँ पे देखो, देखी, देखने को मिलेंगी। This is most touristed, you know, क्यों? अफ्रीका में, इटली में लगभग ये फैले हुए हैं, ठीक है, फ्रांस के इलाकों में। तो अगर लोग वहाँ घूमने जाते हैं तो जो उनको पहाड़ियाँ मिलती हैं दैट इज एल्प्स ओनली। और उसकी हाईएस्ट पीक क्या है एल्प्स की? Mont Blanc, Mont Blanc. Okay, and then there is Caucasus mountains. Current affairs में मैंने आपको अच्छे से बताया था ना, कॉकेशियन रीजन, कॉकेशियन कंट्रीज किसको बोला जाता है, है ना, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट भाई। Current Affairs तो मच अवेटेड है, I know about that, but तब तक तो Telegram पे आप क्विज अटेंड करो, ठीक है। कॉकस की हाईएस्ट रेंज इज पूरे यूरोपियन का, एज यूरोप कॉन्टिनेंट की highest peak Mount Elbrus, Mount Elbrus लगभग साढ़े पाँच हजार मीटर ऊंची पहाड़ी है। अ, अगर अभी आप थोड़ा सा कनेक्शन देख पाओ ना, I do have a proper you know 5642 metres, लेकिन मैं वो नहीं बोल रही हूँ। क्यों? क्योंकि हमें चीज़ें विजुअलाइज करनी है, इसे नॉर्मल बनाना है याद रखने के लिए, है ना। तो it is little difficult to, uh, you know recollect कि 5642 मीटर्स हैं। आप इसे अपने देसी भाषा में लेकर आओ, है ना, कि चलो ये 5000 मीटर ऊंची है, वो 7000 मीटर ऊंची है, ये, अ, 5500 मीटर ऊंची है। फर्स्ट यू, आप अपने सब्जेक्ट से जब दोस्ती कर लेते हो ना, तो अपने आप समझ में आने लगता है। और एक बार समझ में आने लग गया ना, तो आप इसको और ज़्यादा पढ़ने की और रिवाइज करने की कोशिश करोगे, and then you will finally understand कि ओके इट इज़ 5642 मीटर्स, है ना। चलो ठीक है, फिर आता है यूराल्स। यूराल्स को एक है ना डिवाइडिंग लाइन भी बोलते हैं। किसको डिवाइड करता है? यूरोप और एशिया को डिवाइड करता है, ठीक है, यूराल्स। और उसका, अ, हाईएस्ट पीक है माउंट नोरोदनाया, ठीक है, नोरोदनाया, ओके। उसके अलावा एशिया में अगर हम एंटर करते हैं तो आपको अल्ताई माउंटेन्स देखेंगे, अ, मंगोलिया के आसपास, एंड भाई हमारे हिमालयाज तो हैं ही, है ना।
हिमालयास क्या हाईएस्ट पॉइंट है जो ऑल टुगेदर पूरे वर्ल्ड का हाईएस्ट पॉइंट है, माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर्स। इसको तो नहीं भूला जा सकता भाई। And it is growing, you know, it is still growing, क्योंकि Himalayas are the young youngest fold mountains. वो बने कैसे हैं? यूरेशियन प्लेट्स और इंडियन प्लेट के कोलिजन से, और वो कोलिजन अभी भी हो रहा है धीरे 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 धीरे, इसलिए हिमालयाज और भी ज्यादा राइज कर रहे हैं, राइट। These are Himalayas. चलो भाई नीचे आ जाओ अब, है ना। ऑस्ट्रेलिया के पास आपको ग्रेट डिवाइडिंग रेंज देखने को मिलेगी with its highest point Mount Kosciuszko. काफी छोटी है, लगभग 2000 मीटर ही है, ज्यादा बड़ी नहीं है। सो, वापस back to all the mountain ranges. I hope अब आपको ये चीजें याद रखने में ज्यादा आसानी होगी। एक दो बार तो वीडियो को देखना पड़ेगा, आई बिलीव। यस, ये पूरा हो गया हमारा World Map. इसके बाद हमें सीज अराउंड द वर्ल्ड देखने हैं। अब तुरंत से एक मिनट वीडियो पॉज करके सारे Oceans देख लो कहाँ पे है। अब मैं है ना कंट्रीज में और ज़्यादा जूम इन करूंगी, ठीक है, और ज़्यादा। और प्लीज़ ये है ना, मैंने अपनी बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत सारे रिसर्च के साथ ये सारे कंट्रीज वगैरह बनाए हैं, तो अगर कोई भी बाउंड्री या थोड़ा सा भी कंट्री इधर उधर हो जाता है तो माय डीपेस्ट अपॉलोजीज पहले से ही, इट इज़ नॉट इंटेंशनल, वो बाय मिस्टेक ह्यूमन एरर की वजह से हुआ होगा, ठीक है। चलो सीज पे जूम इन करते हैं। अब बहुत ज़्यादा फोकस के साथ पढ़ना, बहुत मजा आने वाला है। दिस इज हमारा कैस्पियन सी। कैस्पियन सी क्या लिखा है भाई यहाँ पे? It is the largest lake of the world. Yes, Caspian Sea कहने में तो सी है but it is a lake, ठीक है। ये एक लेक है, इसका ये ओशन से डिराइव नहीं है, ये चारों ओर लैंड से घिरा हुआ है। क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि कौन कौन से कंट्रीज सराउंड करते हैं, ये सारे क्वेश्चन Current Affairs में भी देखे जाते हैं ना। तो ऊपर से नीचे देखो, it is encircled by Russia, Iran, Azerbaijan, Turkmenistan and Kazakhstan. लगभग पांच कंट्री से ये एनसर्कल्ड है कैस्पियन सी, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑयल एंड गैस रिजर्व्स देखने को मिलेंगे and very important centre for energy production, ठीक है। बहुत ज्यादा न्यूज में रहता है, you have to make a note of it. All right, उसके बाद अगर हम नोटिस करें, this is Aral Sea. Aral Sea जो काफी छोटा है, कजाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान से सराउंडेड है, ठीक है। एंड Is it a lake again? ये क्या हो रहा है भाई? Caspian Sea is a lake. Aral Sea के बारे में, yes it is a lake. Aral Sea is again a lake, ठीक है। तो, अ, अगर क्वेश्चन कोई आता है, now you are in better position to answer this thing, ठीक है। आसपास कंट्रीज देखते जाओ भाई, आज ना you will be gaining so much of insight and confidence, ताकि आपको ये मतलब ये चीजें आपको पता है ना, ऑटोमेटिकली इनडायरेक्ट कॉन्फिडेंस आप में जनरेट होता जाएगा, है ना। ओके, कैस्पियन सी के थोड़े से राइट में अगर देखो तो आपको अरल सी देखने को मिल रहा है, है ना। और उसके लेफ्ट साइड, कैस्पियन सी के लेफ्ट साइड अगर आप देखो तो दिस इज ब्लैक सी, बहुत ज्यादा न्यूज में रहता है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। क्यों? इसके सराउंडिंग कंट्रीज तो देखो, it is Russia and Ukraine के डिस्प्यूट की वजह से बहुत ज्यादा न्यूज में है। चलो, इन दोनों के अलावा Romania, Bulgaria, Turkey and Georgia भी इसको एनसर्कल करते हैं, ठीक है, ओके। और जो, जो सी आपका न्यूज में बहुत ज्यादा होता है that is Sea of Azov, आपको यूक्रेन के साउथ ईस्टर्न साइड में देखने को मिलेगा। ओके, बाय द वे इसे ब्लैक सी क्यों बुलाया जाता है? इसके मल्टीपल रीजंस हैं, ठीक है। वन ऑफ द रीजंस अगर आप, अ, अ, जानना चाहो ना तो इसे, अ, इसमें बहुत ज़्यादा प्रेजेंस ऑफ हाइड्रोजन सल्फाइड मिलता है। हाइड्रोजन सल्फाइड जो ऐसे बैक्टीरिया रिलीज करते हैं जो बिना ऑक्सीजन के यू नो ट्रांसफॉर्मेशन या माइक्रोबियल एक्टिविटीज आपको, अ, देखने को मिलेगी, है ना। तो this is, uh, major reason is presence of hydrogen sulphide, ठीक है। ब्लैक सी मिल गया, सी ऑफ अजोव मिल गया, ऑल राइट। अब और थोड़ा सा अगर अपना फोकस आप हिलाओगे, you will see Mediterranean Sea. Mediterranean Sea बहुत सिग्निफिकेंट है, ये एक की लोकेशन आप मार्क कर लो, ठीक है, याद रख लो, दिस इज मेडिटेरेनियन सी। इसके ऊपर नीचे रिस्पेक्ट में हम याद रखेंगे, ठीक है। ये हमारा एक सेंटर पॉइंट है मेडिटेरेनियन सी। इसके ऊपर अगर हम देखें, ऊपर आपको देखने को मिलेगा बाल्टिक सी। बाल्टिक सी जो कौन-कौन से कंट्रीज से सराउंडेड है? आपके Sweden, Denmark, Germany, Poland, Lithuania, Latvia, Estonia, Finland, ठीक है। रशिया, रशिया आपको डायरेक्टली नहीं दिख रहा होगा, बट एक छोटा सा पोर्शन अबव पोलैंड आपको वो रशिया का पार्ट है, इसलिए रशिया इज ऑल्सो देयर, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन में कंफ्यूजन होती है कि याद नहीं आता, तो this is the I think the best way to remember, ठीक है। बाल्टिक सी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ठीक। बाल्टिक सी से अगर दोबारा हम मेडिटेरेनियन सी पे जाएं, क्योंकि वो हमारा की लोकेशन था, है ना, की लोकेशन से हमें याद रखना था कि कौन से सी कहाँ पे है, ठीक है। तो हमें याद आ गया कि ऊपर बाल्टिक सी है और हमारे राइट हैंड साइड पे हमारा कैस्पियन सी भी है, हमारा ब्लैक सी भी है, है ना, ठीक है। इसी के सराउंडिंग में और भी छोटे छोटे सीज हमें देखने को मिलेंगे, राइट। जैसे ब्लैक सी के पास हमने सी ऑफ अजोव या अजोव सी देखा, ओके। उसके अलावा टर्की ने totally you know sea of Marmara को एनसर्कल किया हुआ है। Why Sea of Marmara is very much important? क्योंकि ये एक्चुअली यूरोपियन टर्की से एशियन टर्की को अलग करता है। यस, टर्की दोनों कॉन्टिनेंट पे लाई करता है, यूरोप में भी और एशिया में भी, है ना। तो यूरोपियन टर्की और एशियन टर्की को सी ऑफ मरमरा अलग करता है। इसके अलावा ग्रीस के पास आप देखोगे एजियन सी, एजियन सी, ठीक है, ओके। और इटली के पास आप एड्रियाटिक सी देखोगे, ओके। इसके अलावा भी बहुत छोटे मोटे यहाँ पे सीज आपको देखने को मिलेंगे, आयनिक सी है वगैरह वगैरह, ठीक है। हम सिग्निफिकेंट आज बात करते हैं, हमें मोटा मोटा इमेजिन करना है। प्लीज यहाँ पे आसपास कंट्रीज की लोकेशन देखते रहना, ये बेस्ट मौका है। वीडियो को पॉज कर सकते हो इन बिटवीन। ऑल राइट, इसके अलावा यहाँ पे आपको स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर भी देखने को मिलेगा, ठीक है। Strait of Gibraltar, what do you now understand by strait? Strait एक ऐसी वाटर बॉडी होती है जो कि दो लैंडमास को भी अलग करती है and at the same point of time दो वाटर बॉडीज को भी अलग करती है, ठीक है। यहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर हम देख रहे हैं, ये बहुत सिग्निफिकेंट स्ट्रेट है। ये यूरोप को अफ्रीका से अलग करता है और मेडिटरेनियन सी को अटलांटिक ओशन से अलग करता है, ठीक है। दो लैंडमास अलग हो गए, दो वाटर बॉडीज अलग हो गए, ये मतलब होता है स्ट्रेट का, ठीक है। इसके अलावा जो मेडिटरेनियन सी है वो तीन कॉन्टिनेंट्स को डिफ्रेंशिएट करता है, यूरोप को, अफ्रीका को और एशिया को, ठीक है। इतनी बात समझ आ रही है? थोड़ा सा प्रोसेस होने में आपको टाइम लग सकता है, वीडियो को पॉज करते हुए जरूर चलना, ठीक है। अगेन बोल रही हूँ, मेडिटरेनियन सी को एक की पॉइंट, सेंटर पॉइंट लेके चलो। फिर अब इससे है ना थोड़ा सा नीचे चलते हैं, है ना, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में अगर हम मेडिटरेनियन सी से चलें तो हमें क्या देखेगा, इजराइल के पास you will see Dead Sea, है ना, इजराइल, पैलेस्टाइन और जॉर्डन के पास आपको ये डेड सी देखने को मिलेगा। डेड सी, इसको डेड सी क्यों बोला जाता है? क्योंकि इसके पास सबसे ज्यादा साल्ट कंटेंट है। डेड सी हाईएस्ट सैलिनिटी, इतनी ज्यादा सैलिनिटी है कि बहुत ज्यादा डेंसिटी ये वाटर की इंक्रीज कर देता है। तो यहाँ पे नंबर वन रीजन, कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म, मरीन इकोसिस्टम यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता है। सेकेंड रीजन, सेकंड क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा सकता है दैट इज कि uh, इसकी डेंसिटी इतनी ज्यादा है कि आप इस पे डूब नहीं सकते हो, राइट? क्योंकि अब आप जब पानी में तैरते हो तो एक रिलेटिव डेंसिटी बन जाती है, ठीक है। और तो स्विमिंग पूल में जब आप तैरते हो तब आप में और वाटर में इतनी ज़्यादा डेंसिटी डिफरेंसेस नहीं होते, इसलिए आप डूब सकते हो। जबकि डेड सी में वाटर की डेंसिटी इतनी ज़्यादा है कि आपकी रिलेटिव डेंसिटी बहुत कम हो जाएगी एंड हायर डेंसिटी की चीज़ें नीचे आ, सबमर्ज हो जाती है और लीस्ट डेंसिटी वाली चीज़ें ऊपर फ्लोट करती है। The same thing happens, right? चलो ठीक है। डेड सी के और भी ज़्यादा थोड़ा सा राइट और थोड़ा सा अगर नीचे आप आओगे, you will observe Red Sea. Red Sea जो कि अफ्रीका और एशिया को अलग करता है, आप देख सकते हो, है ना। इसकी सराउंडिंग कंट्रीज हैं इजिप्ट और सूडान, इरिट्रिया, जिबूती और सोमालिया, है ना। ये सारे कंट्रीज अफ्रीका से बिलोंग करते हैं, जबकि सऊदी अरेबिया और यमन और इसराइल आपके एशिया से बिलोंग करते हैं। रेड सी, ठीक है, बात समझ में आ गई। यहाँ पे ये जो लोकेशन है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, इसको थोड़ा सा और डिटेल में हमें स्टडी करना होगा। This is Red Sea, this is your Bab el Mandeb, Bab el Mandeb Strait. ऊपर अगर आप देखोगे पर्शियन Gulf आपको देखने को मिलेगा, पर्शियन Gulf जो कि Iraq, Iran, Saudi Arabia, UAE जैसी कंट्रीज से यू नो एनसर्कल्ड है। पर्शियन Gulf के अलावा this is extremely important Strait of Hormuz, Strait of Hormuz. और थोड़ा सा इंडिया के राइट साइड आप देखो तो आपको Bay ऑफ बंगाल देखने को मिलेगा।
अच्छा, इन सब में डिफरेंस क्या होता है? ओशीन का मतलब तो आप जानते हो, ocean is a large water body, उसे ओशीन बोला जाता है, ठीक है। सीज किसको बोला जाता है? Seas are smaller water bodies, मतलब वो ओशीन से छोटे होते हैं and they are someway someway connected with the land. तीसरा फैक्टर आप कह सकते हो कि उसकी शैलोनेस कम होती है, मतलब उसकी डेप्थ कम होती है सीज की, जबकि ओशीन काफी डेप्थ वाले होते हैं, ठीक है। Clear about ocean, clear about sea. अब what do you understand by gulf? Gulf क्या होता है? Gulf एक ऐसा रीजन होता है जो पानी से भरा होता है और तीनों साइड उसकी लैंड से होती है, ठीक है। और तो Bay क्या होता है? Bay का मतलब बी ए ई नहीं, बी ए वाई। Bay का मतलब ये होता है again a water body which is surrounded by land on the three sides. तो Gulf और Bay में क्या डिफरेंस होता है? देखो, Gulf एंड Bay दोनों की डेफिनेशन ये सेम ही होती है कि a water body which is surrounded by land on the on all three sides. लेकिन Gulf जो होता है उसकी जो चौथी साइड होती है उसकी opening is much more narrower than a bay. जैसे आपने नोटिस किया पर्शियन Gulf, उसका ओपनिंग काफी नैरो था, जबकि Bay ऑफ बंगाल उसका opening towards the Indian Ocean it's much wider, right? और Strait का मतलब आपको पता है, water body which separates out two land masses and two water bodies, right? Clear? इतनी बात समझ आ गई ना? तो मुझे ये बता दो पेनिनसुला और इस्थमस क्या होता है बाकी वीडियो में।
Okay, I got it, I got it. अब देखो अरेबियन सी जो कि इंडिया को एनसर्कल करता है, इंडिया के अलावा यमन, ओमान, ईरान, पाकिस्तान को भी ये एनसर्कल करता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंडिया के लिए लोकेशन है। अरेबियन सी से थोड़ा सा राइट अगर आप जाओ, चाइना के पास अगर आप जाओ, द मोस्ट डिस्प्यूटेड चीज आपको देखने को मिलेगी and that is South China Sea. हर दूसरे दिन न्यूज में होती है, ऑब्वियसली बिकॉज ऑफ चाइना, है ना। तो इसके अगर बॉर्डरिंग कंट्रीज देखें, of course China is there, China के अलावा ताइवान, ताइवान के अलावा वियतनाम। इस एरिया में आई डोंट नो वाई सब लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं about the countries, but this is the best time to remember, ठीक है। वियतनाम दिख रहा है, वियतनाम के अलावा मलेशिया, मलेशिया के अलावा ब्रुनाई, ब्रुनाई, इंडोनेशिया और फिलीपींस से ये एनसर्कल्ड है। क्यों ज़्यादा न्यूज़ में होता है? क्योंकि चाइना क्लेम करता रहता है कि मेरी टेरिटरी इतनी बड़ी है, इतनी बड़ी है, वगैरह वगैरह रीजन से, ठीक है। इसलिए दिस इज इन न्यूज़, याद रहना चाहिए। साउथ चाइना सी से थोड़ा सा अगर ऊपर आप चलो तो there is East China Sea. Of course नाम से समझ आ रहा है कि चाइना के तो ईस्ट में ही है। ईस्ट चाइना सी के थोड़ा सा ऊपर चलो, you will observe Yellow Sea. Yellow Sea जो कि कंप्लीटली चाइना और नॉर्थ और साउथ कोरिया से एनसर्कल्ड है। इसे येलो क्यों बोलते हैं? इट इज सो स्ट्रेंज, है ना। ब्लैक सी है, रेड सी है, येलो सी है, पूरे कलर्स वाले ही सी बना रखे हैं। येलो सी का रीज़न ये है कि इसमें येलो रिवर अपने सेडिमेंट्स और सिल्ट ड्रेन आउट करती है, ठीक है। और चाइनीज़ की बहुत सारी रेसेस को येलो रेस भी बोला जाता है, ये भी ध्यान रखना। ओके, येलो सी के थोड़ा सा ऊपर आप जाओगे, सी ऑफ ओकोट्स भी आपको मिलेगा, Sea of Okhotsk, right? This is one of the marginal sea. You know the meaning of marginal sea now, right? Okay, यहाँ तक आ गए। अब थोड़ा सा पलटो तो सही भाई, फ्लैट मैप को तो हम बेटर ऑब्जर्वेशन के लिए समझ रहे हैं, ओरिजिनली तो this is spherical in nature, right? तो थोड़ा सा अगर आप जैसे ही इसे पलटते हो उल्टी साइड World Map की अगर आप देखते हो, you will observe Bering Sea. Bering Sea जो कि आपके एशियन और नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट्स को अलग करता है। ठीक है, समझ आ गया। बेरिंग सी के ऊपर आपको चुक्की सी भी देखने को मिलेगा और इन दोनों कॉन्टिनेंट्स के बीच में you will see International Date Line. ये टेढ़ी क्यों है? ये लॉन्गिट्यूड होने के बावजूद हर longitude is straight in nature, but ये टेढ़ी है ताकि नो इसके बीच में आइलैंड्स को कनेक्ट करने के लिए, ताकि एक हम बेटर टाइम फ्रेम बना सके। ठीक है, ओके। बेरिंग सी और चुक्की सी के और थोड़े से राइट साइड अगर हम देखें, you will see Sargasso Sea. ठीक है, सारगासो सी, जिसके बारे में वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपसे बात करी थी कि इस सी की कोई लैंड बॉर्डर नहीं है, ये टोटली अटलांटिक ओशन से घिरा हुआ है। Still we are calling it sea, why? क्योंकि ये जो सी है ना, ओशन करंट्स की वजह से डिफ्रेंशिएट हो जाता है। Gulf स्ट्रीम है, नॉर्थ अटलांटिक स्ट्रीम है, कैनरी स्ट्रीम है, ये सारे जो ओशन स्ट्रीम्स हैं, जिसका क्वेश्चन ऑफ कोर्स आपकी एग्जाम में पूछा जाता है, but I will not be covering in this video. If you want it, you have to you know vote it down for in your comments, क्योंकि ये सारे वीडियो में बनाने में ट्रस्ट मी बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, बहुत सारे दिन लगते हैं, बहुत सारा दिमाग, बहुत सारी क्रिएटिविटी लगती है, है ना। So if I get that response then only I will start working on the next parts. Okay, Sargasso Sea में आपको सारागासो वीड भी देखने को मिलती है, ठीक है, ओके, और यहीं पे आपको बरमूडा ट्रायंगल भी देखने को मिलेगा। ओके, अब बात करते हैं International Date Line की। What is the purpose of that? इस International Date Line का हम क्या करेंगे भाई? International Date Line से आप करोगे ये कि वापस से इमेजिन करो आपका ग्लोब ऐसे घूम रहा है, राइट? घूम रहा है, दैट मीन्स अगर टेक्निकल टर्म्स में हम बात करें तो ये रोटेट हो रहा है, रोटेट हो रहा है, right? Rotation is not only the motion जो अर्थ करता है, है ना, ये वेस्ट टू ईस्ट रोटेट तो करता ही है, बट अगर ब्रॉडर पिक्चर इसका देखा जाए तो ये सन के अराउंड रेवोल्यूशन भी कर रहा है। लाइक सन के चारों ओर घूम भी रहा है and at the same point of time अपने एक्सिस पे भी घूम रहा है। Revolution that is change of seasons के लिए वो रिस्पॉन्सिबल है, है ना, कि सन की तरफ आपका हेमिस्फीयर हो तो गर्मियों का मौसम हो जाएगा, अगर सन से ऑपोजिट साइड में आपका हेमिस्फीयर होगा तो वो विंटर सीजन्स हो जाएंगे, है ना। वन रेवोल्यूशन लगभग एक साल में खत्म होता है। एक्चुअली इट्स वाइस वर्सा। एक साल किसे बोला जाता है? जब आपका प्लैनेट एक रेवोल्यूशन खत्म करे, तभी हर एक प्लैनेट का ईयर अलग होता है। Do let me know, मुझे एक सिंपल सी कॉमन सेंस की बात बता दो, कौन से प्लैनेट का ईयर सबसे शॉर्टेस्ट है और वो कितने दिन का है ये भी ज़रूर बता देना, ठीक है। तो अगर इंडिया की बात, सॉरी अर्थ की बात करें तो हमारा एक साल है 365 डेज, राइट, ठीक है। इसके अलावा जो हम रोटेशन की बात कर रहे थे, rotation is responsible for your day and night, है ना, कि चौबीस घंटे लगते हैं लगभग, एक दिन लगता है पूरा रोटेट होने में अर्थ को, ठीक है, पूरा रोटेट कर जाता है। तो जब आपका फेस सन की तरफ होगा वो डे होगा और सन की तरफ नहीं होगा तब ये रात कहलाएगी, ठीक है। ओके, अब हमें बेटर समझ में आ रहा है कि क्या हो रहा है, ठीक है। अब ये International Date Line देखो, हमने देखा कि अर्थ रोटेट कर रहा है, है ना, अर्थ रोटेट कर रहा है वेस्ट टू ईस्ट, इसलिए हमें ऐसा लगता है कि earth rise sorry sun rises from the east, ठीक है। थोड़ा सा इमेजिन करके देखना, थोड़ा सा दिमाग की जरूरत पड़ेगी, आई होप आपके पास है, आप इमेजिन कर पाओगे। वेस्ट टू ईस्ट घूमता है, इसलिए ऐसा लगता है कि sun rises from the east, but sun अपनी जगह पे ही है, it is relative thing, earth घूम रहा है, तो कोई बात नहीं, हम समझ गए हैं कि सन वहीं पे है, अर्थ घूमता है उसके हिसाब से। इसलिए जापान को लैंड ऑफ राइजिंग सन कहा जाता है, क्योंकि सबसे पहले सनलाइट वहीं पे स्ट्राइक करती है, ठीक है। ओके, तो International Date Line पे ईस्टर्न हैंड साइड आपका सन उगा है, ठीक है। अब ये सन उगा है, लेकिन हमारा जो टाइम होता है ना, टाइम एक्चुअली हम प्राइम मेरिडियन से स्टैंडर्ड जो हमने कहा था जीएमटी भी जिसे बोला जाता है, वहां से डिसाइड होता है, लंदन से, ग्रीनविच से डिसाइड होता है, ठीक है। तो उसके रिस्पेक्ट में हमारे जितने भी लॉन्गिट्यूड हैं, इंडिया से रिलेटेड अगर हम बात करें तो it is 82.5 degree east, जिसे हम आईएसटी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कहते हैं, है ना। इस तरीके से अगर हम पूरे World Map को अगर लॉन्गिट्यूड अगर बिछा देते हैं तो हम टाइम को बेटर अंडरस्टैंड कर पाएंगे, है ना। और तब हमें आइडियल का कंसेप्ट, International Date Line का कंसेप्ट भी समझ आएगा, ठीक है। These are longitudes. Prime meridian दिख रहा है, ओके, अगर यहाँ पे 12 बजे हैं, okay, now you need a calculation I guess.
अच्छा, कैलकुलेशन, मैथ्स, अभी से डर लग रहा है, राइट? ओके, देसी भाषा में समझ समझाने की कोशिश करती हूँ कि वन रोटेशन 24 घंटे में होता है, राइट? ऑफ कोर्स पूरा अर्थ घूम जाता है, इट इज चौबीस चौबीस घंटे, तभी वो डे एंड नाइट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, राइट? ठीक है, पूरा अर्थ घूम जाने का मतलब क्या है? One rotation is equal to 360 degrees is equal to 24 hours. इसका मतलब ये है 24 घंटे में हमारा अर्थ 360 डिग्रीज घूम रहा है, ठीक है। मतलब क्या है, एक मिनट में वो कितना घूम रहा होगा, या तो वन डिग्री घूमने में वो कितना टाइम लगेगा। बहुत सारी मैथ्स लगाने के बाद you will come to a conclusion कि वन डिग्री घूमने के लिए अर्थ को चार मिनट लग रहे हैं, राइट? तो अब आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इन दो प्लेसेस में दिस इज लॉन्गिट्यूडनल डिफरेंस, पांच लॉन्गिट्यूड्स का डिफरेंस है, तो कितना टाइम डिफरेंस होगा? One degree is equals to four minutes, तो पांच डिग्री का फर्क होगा, फाइव इंटू फोर, ट्वेंटी मिनट्स का फर्क होगा, right? Simple. I hope you get it.
अब तुम्हें समझ आया, मतलब एक डिग्री अगर अर्थ घूमती है तो चार मिनट निकल जाते हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से अगर देखें कि हमारे जीएमटी पे अगर बारह बजे है ना, तो इंडिया पे कितने बजेंगे? इंडिया पे साढ़े पाँच बजेंगे सुबह के। मतलब ईस्टर्न हेमिस्फीयर हमेशा जीएमटी से आगे चलेगा। क्यों? क्योंकि sunrise is from the east, सबसे पहले सुबह तो वहीं पे होती है, है ना। तो ईस्टर्न हेमिस्फीयर हमेशा ग्रीनविच मेरिडियन टाइम से आगे चलेगा, है ना। और ये कैलकुलेशन कैसे करोगे, now you better know it कि eighty two and half degrees इतनी लैटिट्यूड्स लॉन्गिट्यूड्स है, इंटू फोर कर दो, यू विल गेट इट कि साढ़े पाँच घंटे हम जीएमटी से आगे होंगे। और वहीं पे अगर आप ईस्टर्न एंड ऑफ ऑस्ट्रेलिया देखोगे 150 डिग्री वेस्ट पे, तो सुबह के दस बज रहे होंगे, जब लंदन में रात के बारह बजेंगे। What about western hemisphere? Western hemisphere में अर्थ सॉरी सन आपका सबसे लास्ट में आता है, ठीक है। तो 90 डिग्री वेस्ट में अभी पिछले दिन ही चल रहा होगा, पिछले दिन के शाम के छह बजे होंगे। और उससे भी ज्यादा वेस्ट में अगर आप जाओ अलास्का के पास, दोपहर के दो बजे होंगे। एंड माइंड यू, अगर ईस्टर्न हेमिस्फीयर में मंडे चल रहा है ना, तो वेस्टर्न हेमिस्फीयर में अभी भी पिछला दिन, प्रीवियस डे संडे चल रहा होगा। और बेहतर तरीके से समझाऊं, ठीक है, International Date Line के पास अगर हम जाएं, सेम लैटिट्यूडनल पोजीशंस ली हैं, सेम टाइम लिया है। अब आप ऑब्जर्व करो, 150 डिग्री वेस्ट पे सुबह के 10 बजे हैं मंडे को, और जबकि अलास्का में आपके संडे के दोपहर के 2 बजे हैं। इतना ज्यादा यू नो टाइम गैप है। तभी बोला जाता है कि अगर आप ऑस्ट्रेलिया से उड़ के मैक्सिको जाते हो या यूएसए जाते हो, यू गेन्ड अ डे। क्यों? आप सुबह की 10 बजे की फ्लाइट ली और वहां पे एक घंटा भी अगर दो घंटा भी फ्लाइट को लग रहा है तो वहां पे अभी 4 ही बजे होंगे, है ना। दो घंटा टाइम ट्रैवल में लग रहा है तो ऑब्वियसली दो घंटा आगे चल, तो अभी यहाँ पे संडे के चार ही बजे हैं। तो इस इंसान ने ऑस्ट्रेलिया में मंडे गुजारा और वापस से संडे भी गुजारा, मंडे भी गुजारा, अब जाके अमेरिका में ये वापस से संडे गुजार रहा है, ठीक है। मतलब इसका दिन गेन हो चुका है। नाउ यू आर अंडरस्टैंडिंग है ना ये टाइम ट्रैवल कैसे हो रहा है। और वहीं पे अगर कोई इंसान आइडियल को, International Date Line को राइट टू लेफ्ट अगर क्रॉस कर रहा है, वेस्टर्न हेमिस्फीयर से ईस्टर्न हेमिस्फीयर में आ रहा है, अमेरिका से जापान टोक्यो जा रहा है, तो क्या होगा? वो बंदा बेचारा संडे को दोपहर को ही निकला है, लेकिन दो घंटे की फ्लाइट में उसके मंडे की सुबह भी निकलने वाली है। Are you understanding? He will lose a day. I hope you are getting my point on this, है ना? समझ आई बात? यस, आई गेस अब आपको चीजें क्रिस्टल क्लियर होगी, है ना? ऑलराइट, ओके, अब तुम्हारी बारी है। इतना सारा हमने कंट्रीज का जूम इन जूम आउट करके देखा, तो अब टेल मी वन थिंग, मुझे आपका ओपिनियन उस पर चाहिए, क्योंकि I guess you are preparing for officers, है ना? ऑफिसर्स के पास हमेशा एक आंसर होता है, अपना पॉइंट ऑफ व्यू होता है। I want to know your point of view कि India is best, I want to live in India, but India किससे इंस्पिरेशन ले सकता है, कौन सी कंट्री से? ये आप चलो ये डिस्कशन शुरू करते हैं कमेंट सेक्शन में। चलो शुरू मैं करती हूँ, आई एम द वॉलंटियर। मैंने सबसे पहले ये ओएलक्यू दिखाया इनिशिएटिव का। आई थिंक हमें इसराइल से सीखना चाहिए, है ना? जितना मैंने इसराइल को अंडरस्टैंड किया है, it is very small country, एक ऐसा कंट्री जो पैदा होने के पहले बहुत सारे वायलेंस झेल चुका है, है ना? फिर भी it came into existence. अभी उसकी लोकेशन भी कुछ ऐसी है कि वो is surrounded by all the enemies, है ना? It is surrounded by all the countries who is just मतलब trying to attack Israel. Still इस, इस इतनी टेंशन भरी स्ट्रेटेजिक लोकेशन में होते हुए भी it is developing like anything, चाहे डिफेंस हो, चाहे इकोनॉमिक चीज़ों से रिलेटेड हो, हॉर्टिकल्चर हो, you name a thing, and you know बहुत ही ज़्यादा कमाल तरीके से इसराइल ने अपने आप को रिप्रेजेंट किया है। आज के टाइम पे भी इसराइल को एज अ कंट्री बहुत सारे कंट्रीज रिकॉग्नाइज नहीं कर, लेकिन उसे घंटा फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। दूसरी कॉपी मत करना इसराइल को बोलते हुए, है ना? या तो आपके पास इसके अलावा इसराइल के रिलेटेड कोई पॉइंट्स है तो आप डेफिनेटली ऐड कर सकते हो, otherwise tell me other points जिससे इंडिया इंस्पिरेशन ले सकता है। बाकी आपको और कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहिए, do let me know in the comment section only. I will see you guys in the next video. Till then, goodbye and Jai Hind.